Hello my dear student, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे, खुश होंगे बच्चों। चलिए आज हम प्रश्न नंबर 11.3 के प्रश्न क्रमांक 4 से और 5 को सॉल्व करते हैं। इसके पहले के सारे प्रश्न मैंने आपको करवा दिए हैं, उन वीडियोस का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने वो वाले वीडियो नहीं देखे तो ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं आज के प्रश्न क्रमांक 4 को। दिया गया है, यदि ऊंचाई 9 सेंटीमीटर वाले एक लंबवृत्तीय शंकु का आयतन 48 पाई सेंटीमीटर क्यूब है तो इसके आधार का व्यास ज्ञात कीजिए। बहुत शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा है। देखिएगा, सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पर दिया हुआ है, क्या दिया है भाई? दिया है ऊंचाई h का मान आपको 9 सेंटीमीटर दिया गया है एंड शंकु का जो आयतन है, आयतन हमको दिया गया है 48 पाई। ठीक है भाई, 48 पाई सेंटीमीटर क्यूब। हमें क्या ज्ञात करना है? व्यास ज्ञात करना है, यानी व्यास को हम डी से दर्शाते हैं जो कि त्रिज्या का दुगना होता है। ये चीज हमें निकालनी है। हम रखेंगे आयतन का सूत्र। शंकु का आयतन कितना दिया गया है भाई? ये आपको दिया गया है 48 पाई। आयतन का सूत्र होता है एक बटे तीन पाई आर वर्ग इंटू में एच बराबर में 48 पाई। देखिएगा, इस पाई से ये पाई सीधा कट जाएगा, ठीक है। ये अपन ने लिखा one by three, R square ऐसे ही रहेगा, एच का मान रखेंगे 9, यहाँ पे बचेगा आपका 48। इस 3 से ये 9 कटेगा 3 बार, आर स्क्वायर गुणा 3 बराबर में आ जाएगा 48। यहाँ से देखिए आर स्क्वायर बराबर आ जाएगा अड़तालीस बटे तीन, तीन से अड़तालीस कटेगा 16 बार, आर स्क्वायर का मान आ जाएगा आपके पास 16। तो यहाँ से आप आर का मान निकालेंगे अंडर रूट सोलह, आर का मान आ जाएगा आपके पास 4, यानी आर यानी कि त्रिज्या आपकी आ गई 4 सेंटीमीटर। लेकिन हमको व्यास निकालना था, तो व्यास क्या होता है भाई? जो व्यास होता है वो त्रिज्या का दुगना होता है, 2 गुणा आर. तो व्यास बराबर हो जाएगा आपका 2 गुणा 4 बराबर में 8 सेंटीमीटर। ये आपके प्रश्न क्रमांक 4 का आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए देखते हैं पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न हमें दिया गया है, ऊपरी व्यास 3.5 मीटर वाले शंकु के आकार का एक गड्ढा 12 मीटर गहरा है, इसकी धारिता किलोलीटरों में ज्ञात कीजिए। ये कुछ भी नहीं है, किलोलीटर बस ऐसे ही उन्होंने कंफ्यूज करने के लिए दे दिया, हालांकि इसका मीटर, अ, पैमाना होता है, मैं आगे आपको बता दूंगा। देखिए सबसे पहले हम लिखेंगे दिया है, क्या क्या आपको दिया हुआ है। हमें दिया है भाई व्यास, व्यास यानी कि डी का मान हमें दिया है 3.5 मीटर। ठीक है भाई, हम निकालेंगे त्रिज्या। त्रिज्या जो होती है वो डी की आधी होती है, यानी व्यास की आधी होती है। तो आर बराबर हो जाएगा 3.5 बटे में 2, तो आर बराबर हो जाएगा 3 पॉइंट हटाएंगे तो ये ऊपर 35 नीचे हो जाएगा आपका 20, मीटर, ठीक है। एंड ऊंचाई, जो गहराई है वो आपकी ऊंचाई है कितनी, 12 मीटर। गड्ढे की जो गहराई है वही वास्तव में उसकी ऊंचाई होगी, तो ऊंचाई का मान हमें दिया गया है। अब धारिता ज्ञात करनी है, तो धारिता का मतलब होता है सीधा सीधा आयतन ज्ञात करना है। तो हम लिखेंगे गड्ढे की धारिता, गड्ढे की धारिता माने कि शंकु की धारिता, गड्ढे माने शंकु की धारिता, धारिता मतलब होता है आयतन, तो हम लिखेंगे आयतन, कोष्टक में लिख सकते हैं आप चाहें तो, बराबर आयतन का फॉर्मूला होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, मान रख देंगे वन बाई थ्री, पाई का मान बाईस बटे सात रखेंगे, आर का मान पैंतीस बटे बीस आया है, स्क्वायर कर देंगे, एंड एच का मान आपको दिया गया है 12, ठीक है भाई। चलिए इस थ्री से हम इस ट्वेल्व को काटेंगे फोर टाइम, फिर मैं यहाँ से करता हूँ, ये आपका बचेगा बाईस बटे सात, पैंतीस बटे बीस को हम दो बार लिख लेंगे क्योंकि वर्ग लगा हुआ है, एंड यहाँ पे बचेगा आपका चार। देखिएगा भाई, पाँच से काटेंगे सात बार कटेगा, पाँच से काटेंगे चार बार, सात से सात कट गया एंड ये कट गया आपका चार से चार। अब हमारे पास कितना बचा, पाँच से काटा सात बार, पाँच से काटा चार बार, दो से काटा दो बार, दो से काटा ग्यारह बार, ग्यारह और सात बचे ऊपर और नीचे बचा दो, ग्यारह सात सतहत्तर हो जाएगा आपका एंड बट्टे में दो, बराबर में चल रहा है ये सब कुछ अपना धारिता के बराबर, तो ये आ जाएगा अड़तीस दशमलव पाँच मीटर क्यूब। अब देखिएगा एक मीटर में होता है आपका एक किलोलीटर, तो अड़तीस दशमलव पाँच मीटर क्यूब में कितना हो जाएगा, अड़तीस दशमलव पाँच किलो लीटर। एक ही बात है, दोनों पैमाने बराबर होते हैं, तो ये आपका हो जाएगा अड़तालीस दशमलव पाँच किलो लीटर, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका प्रश्न क्रमांक चार और पाँच यहाँ पे कंप्लीट करवा दिए मैंने। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो अगली वीडियो में आपको मैं सॉल्व करवाऊंगा। तो I hope आप सभी को बढ़िया से समझ में आ गया होगा। एक बार कमेंट करके मुझे जरूर बताएं क्या सारे क्वेश्चन आपको बढ़िया से क्लियर हो गए। ठीक है जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, मस्त रहें, जय हिंद।